तो हेलो हाय एवरीवन, welcome है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं पहुंचा हूं Babhana Pashu mandi, जो कि ये मंडी साप्ताहिक मंडी है। प्रति एक बुधवार को ये मंडी लगती है और सुबह सुबह का वक्त है, काफ़ी शानदार भीड़ देखने को मिल रहा है। भीड़ है तो इस वजह से आज गाय भी काफ़ी शानदार शानदार देखने को मिलेगा। तो बने रहे हमारे चैनल पर और इस मंडी की डिटेल्स जाने तो ये मंडी जहानाबाद ज़िला में ये मंडी पड़ता है। जहानाबाद रेलवे स्टेशन से मात्र पाँच किलोमीटर की दूरी पे ये मंडी उपस्थित है, जो कि जस्ट रोड के किनारे आपको ये मंडी देखने को मिलेगा। तो सुबह का वक्त है और यहाँ पे काफ़ी सारी गाय यहाँ पे अवेलेबल भी हो पाई है। और इस साइड आप देख पा रहे होंगे स्कैन के ऊपर, जो कि इस साइड छोटे छोटे आपको देखने को मिल रहा होगा सेट, उसके नीचे भी गाय काफ़ी सारे देखने को मिलेगा आपको। तो चले चलते हैं इस सेट के नीचे और उधर देख लाते हैं किस टाइप की गाय अवेलेबल है। तो ये आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर पहली गाय, जो कि एक ही ऑनर के तीन गाय यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो कि लाइन से बंधी हुई है एक ही सेट के नीचे। तो इस गाय की डिटेल जाने तो चार दांत में ये गाय बतलाई गई है ऑनर की तरफ से, और ऑनर अभी आगे भी घुमा के आपको दिखलाना चाहेंगे। चौदह लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है इस गाय की, और बच्चा फीमेल है इनके साथ में। और ये देख पा रहे होंगे जो कि बच्चे के बगैर गाय आगे नहीं जानी मांगती, इस वजह से बच्चे को भी आगे पहले लेके जाया गया। इक्यावन हज़ार रुपये डिमांड बतलाया गया है ऑनर की तरफ से, रेट में कुछ कम बेस हो जाएगा। तो ये आप देख पा रहे होंगे। और इनके मैं पीछे साइड से भी मैं आपको थोड़ा दिखलाना चाहूँगा, और इसके आगे भी जो गाय खड़ी है उनको भी मैं आपको दिखलाना चाहूँगा, उनका भी डिटेल देना चाहूँगा। इक्यावन हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है। ये आप पीछे अडर की बनावट देख पा रहे होंगे। ऑनर एक और बार इसे आगे की तरफ ले जाना चाह रहे हैं, ये देख पा रहे होंगे। बच्चा के बगैर ये जाने नहीं मांगती, इस वजह से बच्चे को भी अभी आगे लेके जाएंगे। तो चले फिर बढ़ते आगे दूसरी गाय की तरफ, इसी के जस्ट बगल में। तो एक और गाय ये आप देख पा रहे होंगे, जो कि अभी वो गाय आपने पहले देखा उसको आगे लेके जाया गया है, और उसके जस्ट बगल में ये गाय आपको देखने को मिल रहा होगा। एक और गाय जो कि वाइट कलर में आपको दिख रहा होगा, उसका भी डिटेल्स मैं देना चाहूँगा आगे। तो इस गाय की बात करें तो ये चार दांत में ये भी गाय बतलाई गई है, आठ लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है, पैंतीस हज़ार रुपया डिमांड रखा गया ऑनर की तरफ से। बच्चा मेल है इनके साथ में। तो और दूसरी गाय ये बगल में दिख रही है। तो इस गाय की बात करें तो छः दांत में ये गाय बतलाई जा रही है, आठ लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है, बत्तीस हज़ार रुपये डिमांड रखा गया। बच्चा फीमेल है इनके साथ में, जो कि एक ही ऑनर के तीनों गाय आपको देखने को मिल रहा होगा। तो चले फिर आगे बढ़ते और भी काफ़ी शानदार शानदार गाय आपको आगे देखने को मिलेगा, जो कि थंबनेल के ऊपर भी जो जो गाय आपको देखने को मिली है वो गाय की भी डिटेल्स मैं देना चाहूँगा आगे। तो बढ़ते हैं फिर आगे। तो ये एक और गाय आपको देखने को मिल रहा होगा स्कैन के ऊपर। तो आज की मंडी की सबसे शानदार दूध देने वाली गाय ये आपको देखने को मिल रहा होगा स्कैन के ऊपर। तो इनकी भी मैं डिटेल्स देना चाहूँगा आगे, और इनको मैं चारों तरफ से घूम के भी मैं आपको दिखलाना चाहूँगा, जो कि दांत में मिली हुई गाय बतलाई गई है ऑनर की तरफ से।
और 20 लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है ऑनर की तरफ से, जैसा कि ऑनर का कहना है। और डिमांड की बात करें तो उनहत्तर हज़ार रुपया डिमांड रखा गया है, सिक्सटी नाइन थाउजेंड, जिनमें कुछ कम बेस हो जाएगा, जो कि जो भी रेट है उनमें कुछ कम बेस हो जाएगा। और बच्चा की बात करें तो बच्चा मेल है और ये आप देख पा रहे होंगे, मैं दूसरी साइड से भी मैं आपको दिखलाना चाह रहा हूँ। और आपको थन की बनावट भी मैं दिखलाना चाहूँगा पीछे साइड से, तो ये मैं आपको पीछे साइड से मैं दिखलाना चाहूँगा। तो ये आप देख पा रहे होंगे, ये बैक साइड से अडर की बनावट काफ़ी शानदार आपको देखने को मिल रहा होगा। 20 लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है। 20 लीटर तो नहीं करेगी, लेकिन आप भी कमेंट में ज़रूर बतलाएं क्या दूध कर पाएगी ये गाय। तो बढ़ते इसी के साथ में आगे कुछ और गाय, एक और गाय देखने को मिल रहा होगा। तो इस गाय की भी मैं आपको डिटेल देना चाहूँगा, जो कि देसी क्रॉस में से आपको देखने को मिल रहा होगा स्कैन के ऊपर। काफ़ी शानदार आपको देखने को मिल रहा होगा बॉडी वेट के हिसाब से। और दांत में मिली ये गाय बतलाई गई है ऑनर की तरफ से, आठ लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है। और आगे की तरफ भी बढ़ा के आपको मैं दिखलाना चाहूँगा और दूसरी साइड से भी मैं आपको कवर करके दिखलाना चाहूँगा, जो कि आठ लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है। और ये आप देख पा रहे होंगे ऑनर आगे की तरफ लेके जा रहे हैं। चौवालीस हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है इस गाय की, दाम में कुछ कम बेस हो जाएगा। बच्चा की बात करें तो बच्चा मेल है इनके साथ में, तो ये आप देख पा रहे होंगे। और आगे से घुमा के लाते ही मैं आपको दूसरी साइड का भी मैं आपको दिखलाना चाहूँगा। तो ये आप देख पा रहे होंगे दूसरी साइड से, और पीछे साइड से भी मैं आपको दिखलाना चाहूँगा थन की बनावट, जो कि आगे की तरफ थन की बनावट है, ये आप देख पा रहे होंगे। मैं आपको पीछे साइड से भी मैं आपको दिखलाना चाहूँगा। तो ये आप देख पा रहे होंगे जो कि आगे की तरफ थन की बनावट है। और बढ़ते हैं फिर आगे, एक और गाय यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है, जो कि अभी-अभी ये गाय ब्याई है, अभी-अभी ये गाय बच्चा दी है मंडी के अंदर में ही। तो ये गाय को भी मैं आपको दिखलाना चाहूँगा। तो आप देख पा रहे होंगे स्कैन के ऊपर, जो कि ये गाय अभी-अभी बच्चा दी है यहाँ पे इसी मंडी में। मैं आप सभी से मैं कहना चाहूँगा, जो किसान भाई अगर मंडी में गाय सेल करने के लिए लेके आ रहे हैं तो आखिरी वक्त में, जो कि बच्चे को ब्याने के आखिरी वक्त में गाय को अपने लेके ना आए मंडी, ताकि बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ता है मंडी के अंदर में अगर गाय बच्चा देती है तो। तो ये गाय आप देख पा रहे होंगे स्कैन के ऊपर, जो कि ये गाय अभी अभी बच्चा दी है। और इनके बच्चे को भी मैं आपको दिखलाना चाहूँगा, जो कि ये आप देख पा रहे होंगे। और इसी के साथ एक और गाय यहाँ पे प्रेग्नेंट गाय हमें देखने को मिल रहा है, तो उनकी भी मैं डिटेल्स देना चाहूँगा आपको। तो ये देख पा रहे होंगे जो कि ये बच्चा अभी अभी जन्म ली है। तो बढ़ते हैं फिर आगे एक और प्रेग्नेंट गाय की तरफ। तो ये गाय आप देख पा रहे होंगे, जो कि ये भी गाय प्रेग्नेंट गाय बतलाई जा रही है। छः दांत में ये गाय बतलाई गई है ऑनर की तरफ से। 16 लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई जा रही है, जो कि इससे पहले जो गाय बच्चा दी थी तो 16 लीटर दूध कर रही थी ये गाय, जैसा कि ऑनर का कहना है। तो इस बयान में भी देखिए किस क्या दूध कर पाएगी, ये कमेंट में आप ज़रूर बतलाएं। पीछे साइड से ये आप अडर की बनावट देख पा रहे होंगे।
सोलह लीटर दूध बतलाया गया है ऑनर की तरफ से, जो कि करेगी ऐसा कहना है ऑनर का। डिमांड की बात करें तो संतावन हज़ार रुपया डिमांड रखा गया ऑनर की तरफ से। तीन से चार दिन अभी वक्त बचा हुआ है इन्हें ब्याने के लिए, जो कि बच्चा देने के लिए। तो बढ़ते हैं फिर आगे कुछ और गाय की भी डिटेल जानते हैं। तो एक और गाय ये आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर, जो कि किसान भाई आगे की तरफ घुमा के दिखला रहे हैं। तो इस गाय की भी मैं आपको डिटेल देना चाहूँगा, जो कि एक किसान भाई की गाय है और एक किसान भाई ही परचेज भी करना चाह रहे हैं, जो कि कस्टमर से बातचीत चल रही है और वो कस्टमर को ही घुमा के दिखलाया जा रहा है ये गाय को। तो ये एक देख पा रहे होंगे आप, जो कि जगह पे लाके बांध दिया गया है और सामने की तरफ आपको इनके जो कस्टमर है वो भी आपको देखने को मिल रहा होगा। छः दांत में ये गाय बतलाई गई है और मैं आपको दूसरी साइड से भी मैं आपको थोड़ा दिखलाना चाहूँगा। नौ लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है और ये आप देख पा रहे होंगे जो कस्टमर लेने वाले हैं वो इन्हें सहला के देख रहे हैं। काफ़ी सीधी स्वभाव में से ये गाय बतलाई जा रही है, देखने को मिल रहा है आपको। नौ लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है और छत्तीस हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है। बच्चा फीमेल है इनके साथ में। तो इसी के साथ बढ़ते हैं आगे, कुछ और गाय की डिटेल जानने का कोशिश करते हैं। तो एक और गाय आपको स्कैन के ऊपर देखने को मिल रहा होगा। तो ये आप देख पा रहे होंगे चार दांत में ये गाय बतलाई गई है, जो कि काफ़ी जवान आपको देखने को मिल रहा होगा। पहले ही बयान की ये गाय बतलाई जा रही है, जैसा कि ऑनर का कहना है। हमें तो नहीं लगता, हमें ऐसा लगता है कि दूसरी बयान है इस गाय की। और 10 लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है ऑनर की तरफ से। डिमांड की बात करें तो उनचालीस हज़ार रुपया डिमांड रखा गया है। दाम में कुछ कम बेस हो जाएगा। और बच्चा मेल है इनके साथ में। और ये आप अडर की बनावट पीछे साइड से आप देख पा रहे होंगे, काफ़ी शानदार आपको देखने को मिल रहा होगा। तो इसी इसी के साथ करते हैं अंत, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाकर आगे भी इस तरह का नोटिफिकेशन पाते रहें।